हलो एवरीवन मैं आर्वीन जिनर्व का स्वागत करता हूँ राजस्तान वंदरक्षक वनपाल बरती 2022 को लेकर कुछ अपडेट सामने आ रही है संसोदित विग्यप्ति को लेकर आवी दन कब से कब तक भरे जाएंगे इसकी एज लिबिट क्या होगी योगता क्या होगी नई एक्जाम पैटर्न क्या रहेगा एक्जाम कब तक हो सकती है कंपलीट डिटेल या पर मैं आपको बताने वाला हूँ तो पैसेंस बनाकर वीडियो का इन टक देखते रहें जिसने आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया गाई जिसे आने वाली सबी वीडियो का संसोदिद विग्यप्ति है वो जल्दी से जारी हो तो फाइनली यहां पर जो है राजस्तान करमचारी चैनबोर्ड ने रास्तान वंद्रक्षक वनपाल भरती की संसोदिद विग्यप्ति जारी कर दी है और आपके जो आविदन है वो आप सुरू हो जाएंगे तो कब से विदन भरे जाएंगे कितने पदों पर यह वापस से बढ़ती हो रही है और कौनकोर विद्यारती अपलाई कर सकता है इस पर चर्चा कर लेते हैं तो यहापर मैं सबसे पहले आपको बताऊंगा कि कितने पद हैं तो तेवीस्तो नन्याड में पद हैं टोटल पोश्ट जो आगर हम बात करें यहापर वन पाल की क्या योगता होती है और रक्षक की बात करें तो दस्वी पास होती है अब मैं आपको बताना से होगों सब्से इंपोर्टेंट अपडेट की फौरम कब से कब तक बढ़े जाएंगे जिसका आप लोग इंतिजार कर रहे थे कि वापस के form कभी start होंगे तो जो ऐसे विद्यार्थी जिन्होंने पहले form नहीं लगाया था जो आप नए से form लगाएंगे तो उनके जो आविदन की तितिये मैं आपको बता देता हूं फॉर्म start होंगे 14 मार्स से 14 मार्स से form start होंगे और 29 मार्स तक आप जो पुराने विद्यार्ति है जिनोंने पहले ही 2020ों में है इसके जो फॉर्म में हो लगा दिये थी का उनको वापस से लगाना होगा तो नहीं उनको लगाने किया हो सकता नहीं है जो ऐसे विद्यार्ति जो इसनों रहे attachments रह गे थे जिनों तब फॉर्म नहीं लगा या अब आपका मन मन रहा है कि भी अब हम लगा सकते हैं के फॉर्म तो जी हाँ बिल्कुल लगा सकते हैं एक तरह से नई सरी से बरती वापस से आई है और काफी ज़्यादा पद जो है इसमें हो चुके हैं काफी बड़ी बरती है क्योंकि इसका exam pattern बड़ा आसान होता है तो य वनपाल की age limit है तो वनपाल की जो age limit है मैं आपको बताना चाहूंगा minimum जो है 18 वर्स और maximum जो हो जाएगी 40 वर्स वहीं हम वंदरक्षक की बात करें तो minimum जो है 18 वर्स है और maximum 24 वर्स है साथी जो आरक्षित वर्गें उनको छूट भी रहेगी तो ये तो रही है आपकी eligibility क्योंकि पहले इसका notification आ गया था फिर बाद में जो है exam date भी गोशित हो गई थी उसके बाद में इस पर रिट लग गई क्योंकि फिर बाद में पद बढ़ाने कि याँ पर मांग हुई तो पद बढ़ा दिये गये हैं पोश्ट ज्यादा हो गई है 2399 में पोश्टों पर ये फोरम बरे जाएंगे तो जल्दी ही इसका exam भी जो होगा तो अक्टूमबर मैंने संभावी दे रखाया तो हो सकता है कि अक्टूमबर से पहले ही इसकी exam हो जाए ये अक्टूमबर में तो आपकी exam होई जाएगी तो उसके रिगार्डिंग भी जल्दी update सामने आ जाएगी इसके अलावा इसका complete syllabus क्या है last time ये वरती कभूई थी इसका paper कैसा हुआ था इसकी cuttop क्या रही थी इन सभी topics पर बहुत जल्दी हम वीडियोज लेके आएगे और detail में आपको explain करेंगे साती क्या पड़ें क्या नहीं पड़ें क्या बैस्ट होगा आपके लिए क्योंकि एक document के अंदर बहुत अच्छी पोस्ट है ये सभी जो विद्यार्ति जो जिनका मैस अच्छा नहीं है जिनका English अच्छा नहीं है हिंदी अच्छा नहीं है वो विद्यार्तियों के लिए बहुत अच्छी बढ़ते हैं क्यों इसके अलावा जो है reasoning के सवाली पूछे जाएंगे लगबग 100 कुशन आते हैं दो गंटे का पेपर होता है जिसमें आपके रास्तान का सामयन ग्यान पूछा जाएगा विज्ञान के सवाल कुछ पूछे जाएंगे और कुछ आपके current reference और reasoning के सवाल होंगे तो बड़ा आसन exam pattern है इसके अलावा जैसे आपका यह यहापर जो है संसोदित विध्यप्ति आ गई है इसके जो फॉर्म है 14 मार से लेकर 29 मार्स तक बरे जाएंगे तो यदि आप SSC exam bank railway जैसे general competition की preparation कर रहे हैं और भारत के number one learning app academy से आप जुड़ना चाहते हैं तो यहापर मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप कैसे जुड़ पाएंगे और regular फिरी special class और plus class ले पाएंगे तो सबसे पहले आपको भारत के number one learning app academy को play store से डाउलोड करना होगा डाउलोड करने के बाद register करें sign in करें अपने mobile number से उसके बाद में category select करें सबसे पहले आपको category select करनी होगी अगर आपको किसी और educator से पढ़ना है तो उसको भी आप लोग फोलो कर सकते हैं और उनकी class भी ले सकते हैं फोलो करने के बाद मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ regular मेरी classes हो रही है plus में भी classes हो रही है free में भी classes हो रही है मेरी free special class morning में सुबह 8 बजे होती है उसके बाद में 11 बजे होती है और उसके बाद में शाम को 8 बजे और साड़े 9 बजे class होती है जिसमे मैं आपको जो है general science और aesthetic जीके पढ़नी है आपको practice करना है और वहाँ पर आना है तो आप लोग class का link description में है उस पे click करना class open हो जाएगी और upcoming सभी classes पाने के लिए आप मुझे follow कर लीजिए मेरी profile का link भी description में है आप सभी लोग जूड़िए free class है कोई विद्यारती आ सकता है और पढ़ सकता है अगर आप general competition की तैयारी कर रहे है वहाँ पर बहुत सारी features है आपको poll दिये जाएगा आपकी rank आएगी तो सभी लोग जूड़ जाए एक्जामनेशन form की अगर हम fee की बात करें तो मैं आपको बताना चाहूंगा जंडल की साड़े 400 है EWS की साड़े 300 है वहीं SST की 500 रुपर या पर fee आपकी लगने वाली है तो आप लोग SSID से form लगा सकते हैं जिन भी विद्यारतियों ने पहले form नहीं लगाया है और भी अगर कोई detail होती है जो मैं आपको नहीं बता पाएं इस वीडियो के अंदर तो अलाक से एक वीडियो बना दूँगा तो अब तक की सबसे बड़ी अपडेट है form लगा देना आप लोग 14 मार्स से form स्टार्ट हो अल दी बेस्ट धन्यवाद